Welcome back guys to our YouTube channel Digital Tyari. मेरा नाम है चेतन पारिक। Percentage टॉपिक चल रहा है RS Aggarwal की हिंदी वाली बुक में, उसी को कंटिन्यू करेंगे अपन। पार्ट नंबर थ्री है ये। सेवेंटी नाइन्थ नंबर क्वेश्चन आपके सामने है। हर एक सवाल आप साथ साथ में ट्राई करते रहें। देखो क्या कह रहा है ये सवाल, किसी बाल्टी में छियासठ सही दो बटा तीन परसेंट भरी हुई होने की तुलना में अस्सी प्रतिशत भरी होने पर दो लीटर अधिक पानी आता है, तो बाल्टी की धारिता कितनी है ये आपको ज्ञात करनी है। देखो छियासठ से ही दो बटा तीन प्रतिशत का अगर मैं फ्रैक्शन में लिखता हूँ ये कितना होता है, दो बटा तीन होता है। और अस्सी प्रतिशत को अगर मैं फ्रैक्शन में लिखता हूँ ये कितना होता है, चार बटा पाँच होता है। तीन और पाँच का एलसीएम कितना होता है, पंद्रह। तो एक बार के लिए मैं मान लेता हूँ कि बाल्टी की धारिता पंद्रह लीटर है। पंद्रह का दो बटा तीन कितना होता है, पंद्रह का दो बटा तीन दस होता है। और पंद्रह का चार बटा पाँच कितना होता है, पंद्रह का चार बटा पाँच, देखो पंद्रह का चार बटा पाँच यहाँ पे निकाला कितना होता है, बारह। यानी कहने का मतलब हुआ कि पूरी धारिता अगर पंद्रह है उसका छियासठ से ही दो बटा तीन प्रतिशत का मतलब है दस और अस्सी प्रतिशत का मतलब है बारह। अगर दस की जगह बारह भरी है इसका मतलब ये कह रहा है कि दो लीटर ज्यादा आ रहा है। और अगर यूं देखा जाए तो भी यहाँ पे कितना आ रहा है, दो लीटर ज्यादा आ रहा है, मतलब एक लीटर यानी एक यूनिट की वैल्यू कितनी है, एक लीटर है। तो ये कह रहा है कि बाल्टी की धारिता कितनी है। अगर दो की वैल्यू एक्चुअल में दो ही है तो पंद्रह की वैल्यू भी एक्चुअल में कितनी होगी, पंद्रह ही होगी। यानी पंद्रह लीटर ऑप्शन बी जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अस्सी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, पचास केजी शीशे व टीन के मिश्रण में साठ प्रतिशत शीशा है। देखो एक मिश्रण है, अब मिश्रण और Percentage का सवाल मिक्स है, ये किस तरीके से करना है ध्यान से समझना। एक मिश्रण है वो शीशा और टीन दोनों से मिलके बना है। साठ प्रतिशत शीशा है, इसका मतलब क्या है कि तीन शीशा है, बचा हुआ दो यूनिट क्या है, टीन है। ठीक है, इस मिश्रण में कितना शीशा मिलाया जाए ताकि बने हुए मिश्रण में पिचहत्तर पिचहत्तर प्रतिशत शीशा हो जाए। शीशा जो है पिचहत्तर प्रतिशत हो जाए, इसका मतलब अगर ये तीन है ये कितना हो जाए, एक। आपने क्या किया है यहाँ पे शीशा मिलाया है, कुछ शीशा आपने और ऐड किया है। तो ये कह रहा है कि कितना ऐड किया है ताकि सेवेंटी फाइव परसेंट बन जाए। देखो क्वेश्चन में क्लियरली लिखा है कि आपने शीशा मिलाया है, तो अगर शीशा मिलाया है तो टीन की जो वैल्यू है वो तो सेम रहनी चाहिए, है या नहीं, क्योंकि जो भी चेंजेस है वो शीशे की क्वांटिटी में हुआ है। तो अगर ये दो है तो मैं क्या करता हूँ, इसको भी दो बना देता हूँ। इसको मैंने दो बना दिया, क्या किया मैंने टू टाइम्स किया, तो इस रेशियो को भी टू टाइम्स करेंगे कितना हो जाएगा, छः हो जाएगा। कितना हो जाएगा, छः। यहाँ तक क्लियर है। जब टोटल मिश्रण पांच यूनिट का है, देखो ये तीन, ये तीन और ये दो, टोटल मिश्रण कितना है, पांच यूनिट का है। जब टोटल मिश्रण पांच यूनिट का है तो आपने कितना यूनिट ऐड किया, देखो तीन से छह, तीन यूनिट आपने ऐड किया, तीन से छह आपने तीन यूनिट ऐड किया। अब एक्चुअल में मिश्रण पांच का थोड़ी, एक्चुअल मिश्रण तो पचास का है, तो ये जो तीन है वो भी एक्चुअल में कितना हो जाएगा, तीस हो जाएगा। आपने यहाँ पे दस गुणा किया है तो यहाँ पे भी क्या कर दिया मैंने, दस गुणा कर दिया। तो क्वेश्चन का आंसर क्या होगा, तीस किलो, तीस केजी। अगर आप तीस केजी शीशा और मिला देते हो तो नया मिश्रण जो भी बनेगा उसमें सेवेंटी फाइव परसेंट शीशा हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलता है।
यदि सात प्रतिशत लवण वाले घोल में बारह लीटर घोल को उबाल कर चार लीटर पानी को वाष्पित कर दिया जाता है तो शेष बचे हुए घोल में लवण का प्रतिशत कितना है। ये कह रहा है कि बारह लीटर का एक मिश्रण है, बारह लीटर के मिश्रण में दो चीजें हैं, एक तो है लवण और एक है जल, ठीक है। इसमें से चार लीटर पानी तो चला गया, तो अब मिश्रण जो भी है वो आठ लीटर का बचा, ठीक है, आठ लीटर का बचा। तो ये कह रहा है कि इस आठ लीटर में लवण और जल अगर दोनों है तो इस आठ लीटर का लवण कितना प्रतिशत है ये आपको ज्ञात करना है। देखो सबसे पहले क्वेश्चन में साफ साफ लिखा है कि बारह का सात प्रतिशत लवण है, इस बारह लीटर में सात Percentage तो लवण है, यानी बारह का सात परसेंट कितना है, लवण है। देखो लवण जितना पहले था लवण उतना ही बाद में है, चेंजेस जो भी है वो जल के अंदर आया। क्वेश्चन में साफ साफ लिखा है चार लीटर जल वाष्पित हो गया, यानी लवण जितना पहले था लवण उतना ही बाद में है, यानी इस आठ लीटर में लवण की जो मात्रा है वो उतनी ही है जितनी इसमें थी। तो पहले कितनी थी, बारह इंटू सात बटा सौ थी, तो अब भी इतनी ही है, ठीक है। अब ये आठ का कितना प्रतिशत है, आठ का ये जो चीज है वो कितना प्रतिशत है, तो अपॉन में आठ करके इसको सॉल्व कर लेते हैं। Percentage में चेंज करने के लिए इंटू हंड्रेड कर लेते हैं। हंड्रेड से हंड्रेड कट गया, चार से दो बार में कट रहा है, चार से तीन बार में कट रहा है, सात इंटू तीन कितने हो गए इक्कीस बटा दो, और इक्कीस बटा दो कितना होता है दस पॉइंट पाँच परसेंट। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, तीन लीटर चीनी के घोल में चालीस प्रतिशत चीनी है, इस घोल में एक लीटर पानी मिलाए जाने पर नए घोल में कितने प्रतिशत चीनी होगी। देखो बिल्कुल सेम सवाल है जो लास्ट सवाल अपन ने किया था। तीन लीटर का एक मिश्रण है, तीन लीटर के मिश्रण में दो चीजें, एक तो चीनी है और एक पानी है, जल है, ठीक है। ये कह रहा है कि आपने क्या कर दिया, इसके अंदर एक लीटर पानी और मिला दिया, एक लीटर आपने पानी मिला दिया तो मिश्रण कितने का हो गया, देखो टोटल चार लीटर का हो गया। उसमें है क्या क्या, चीनी और पानी दोनों है, चीनी और जल दोनों है। चीनी पहले जितनी थी चीनी अब भी उतनी है, चेंजेस किसमें आया, केवल और केवल पानी में आया। यानी पहले चीनी कितनी थी, तीन लीटर का चालीस परसेंट, तो अब भी चीनी कितनी है, तीन का चालीस प्रतिशत, ठीक है। यानी इस टोटल चार लीटर में इतनी तो चीनी है, तो कितने प्रतिशत है टोटल गोल की, टोटल गोल चार का है तो देख लो चार का कितना प्रतिशत आ रहा है, इसको सॉल्व करना है। अब इंटू सौ कर रहा हूँ ताकि Percentage के अंदर चेंज हो सके, ठीक है। इस चीज को सॉल्व करता है, सौ से सौ कट गया, चार से इसको काटा दस बार में, तीन इंटू दस कितना होता है, तीन इंटू दस होता है तीस प्रतिशत। ऑप्शन सी तीस प्रतिशत इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर है, बिल्कुल सेम सवाल है जो लास्ट वाला सवाल अभी अपन ने किया था। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। हर सवाल को आप भी साथ साथ में ट्राई करते रहें। चालीस प्रतिशत अल्कोहल के पांच लीटर विलयन में एक लीटर पानी डालने पर नए विलयन में अल्कोहल की मात्रा कितनी हो जाएगी? देखो बिल्कुल अगेन सेम सवाल है कि भाई पांच का चालीस प्रतिशत तो अल्कोहल ही है और अल्कोहल अब भी उतना ही है, क्योंकि चेंजेस अपन ने क्या किया, केवल पानी डाला है, अल्कोहल जितना पहले था उतना उतना बाद में। पहले पांच लीटर का मिश्रण था, अब कितने लीटर का हो गया, छह लीटर का मिश्रण हो गया, तो इंटू छह कर देता हूँ और एक इंटू ऊपर की तरफ हंड्रेड और कर देता हूँ ताकि Percentage के अंदर चेंज हो सके। हंड्रेड से हंड्रेड काट देता है, दो से काटा बीस बार में, दो से काट दिया तीन बार में, कितना आ रहा है देखो सौ बटा तीन, सौ बटा तीन कितना होता है, तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट। ऑप्शन डी तैंतीस सही एक बटा तीन परसेंट इसका करेक्ट आंसर हो गया। क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। डायरेक्ट देखो 90 नंबर क्वेश्चन की तरफ आ गया है। बीच में जो क्वेश्चन मिस हुआ है वो क्वेश्चन नंबर आपको नोट करना है और वो आपको खुद को करना है। बिल्कुल सेम टाइप के सवाल चल रहे थे इसलिए वो मैंने आपके लिए छोड़ा है, आपको जरूर करना है उन सवालों को। चलते हैं इस सवाल की तरफ, 90 नंबर की तरफ। क्या कह रहा है, यदि मिटाने वाले रबड़ों के भाव में 25 प्रतिशत की कमी हो जाए, भाव में 25 प्रतिशत की कमी का मतलब क्या है कि भाव पहले चार थे, अब भाव कितना हो गया तीन। तो ये कह रहा है तो कोई व्यक्ति एक रुपए में दो रबड़ और खरीद सकता है, तो एक रुपए में रबड़ों की संख्या ज्ञात करो कितनी वो प्राप्त कर सकता है। देखो क्या कह रहा है कि रबड़ की कीमत में 25 प्रतिशत की कमी होती है, तो ये कह रहा है कि अगर कीमत के अंदर कुछ कमी होती है तो खपत के अंदर वृद्धि ही होगी। और एक चीज और दे रखा है कि पहले वो एक रुपए में कुछ रबड़ खरीदता था, लेकिन अब एक रुपए में दो रबड़ ज्यादा खरीद लेता है, यानी एक्सपेंडिचर भी कहीं ना कहीं सेम है। पहले भी एक रुपया खर्च कर रहा था और अब भी एक रुपया ही खर्च कर रहा है। और इस टाइप के सवाल अपन ने प्रीवियस वीडियोज के अंदर भी किए थे कि जब भी खर्चा सेम हो तो आपको क्या करना है, क्वांटिटी का रेशियो निकालने के लिए उल्टा करना है। प्राइस का जो भी रेशियो आ रहा है चार से तीन आ रहा है तो इसका उल्टा कर लोगे तीन से चार, ये क्या हो गया, क्वांटिटी का रेशियो हो गया। कहने का मतलब क्या है कि पहले अगर वो तीन यूनिट खरीदता था तो अब वो कितने यूनिट खरीदता है, चार यूनिट खरीदता है। कितने यूनिट ज्यादा खरीद रहा है, एक यूनिट, लेकिन एक्चुअल में एक यूनिट ज्यादा नहीं है, एक्चुअल में दो रबड़ ज्यादा है। एक यूनिट की वैल्यू कितनी आ रही है, दो आ रही है, तो इस चार की वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो गुणा कर लोगे तो आठ आ जाएगी। यानी अब वो एक रुपए में आठ रबड़ खरीदता है, लेकिन पहले वो एक रुपए में छह रबड़ खरीदता था। क्वेश्चन में अब पूछ रहा है कि अब कितने रबड़ खरीद लेगा, तो अब के लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, आठ रबड़। एक रुपए में प्राप्त रबड़ों की संख्या कितनी है, तो नई वाली पूछी गई है आठ, इसका एक्चुअल आंसर हो जाएगा option A. Clear. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ये वाला क्वेश्चन जो है मार्क्स से रिलेटेड क्वेश्चन है, ये भी काफी इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं। क्या कह रहा है, एक परीक्षा में उत्तीर्ण होने के लिए 35 प्रतिशत अंकों की आवश्यकता है। एक अभ्यर्थी को 40 अंक मिले और वह 30 अंकों से अनुत्तीर्ण रहा, फेल हो गया, तो परीक्षा के लिए अधिकतम अंक कितने हैं? देखो इस टाइप का सवाल जब भी आ जाए तो आप एक छोटा सा एक डायग्राम बनाना है आपको मन में कि यहाँ पे तो जीरो नंबर होता है और यहाँ पे मैक्सिमम नंबर यानी सौ नंबर होता है, सौ परसेंट होता है, ठीक है। यहाँ पे कहीं पे एक बीच में लाइन होती है जिसको अपन कहते हैं पासिंग मार्क्स। इसको क्या कहते हैं, पास होने के लिए जितने नंबर चाहिए उतने नंबर, ठीक है। फिलहाल देखो क्वेश्चन में लिख रखा है कि उत्तीर्ण होने के लिए पैंतीस प्रतिशत अंकों की जरूरत है, यानी ये जो लाइन है पैंतीस परसेंट को दर्शा रही है।
पैंतीस परसेंट अगर कोई लेके आ जाता है तो वो पास है, पैंतीस से अगर कोई आदमी इस तरफ जा रहा है तो फेल है, पैंतीस से इस तरफ जा रहा है तो वो पास है। तो ये कह रहा है कि एक अभ्यर्थी एक अभ्यर्थी को चालीस अंक मिले और वह तीस अंकों से अनुत्तीर्ण रहा। वो क्या है कि इस तरफ नंबर लाया तभी फेल होगा, तो उसको देखो चालीस नंबर मिले और वो फेल हो गया। ये जो गैप बता रहा है, ये गैप कितना बता रहा है, ये तीस नंबरों का गैप बता रहा है। कितना बता रहा है, तीस नंबरों का गैप, यानी वो तीस नंबरों से फेल हो गया। ठीक है, तो ये कह रहा है कि परीक्षा के लिए उत्तीर्ण होने के लिए अंक कितने चाहिए। देखो अगर वो चालीस नंबरों में तीस नंबर और ज्यादा लेके आ जाता तो वो सत्तर नंबर पे पहुंच जाता, और अगर उसके सत्तर नंबर आ जाते तो वो क्या हो जाता, पैंतीस प्रतिशत प्राप्त करके पास हो जाता। यानी मैं कह सकता हूँ पैंतीस प्रतिशत की वैल्यू सत्तर है तो सौ प्रतिशत की वैल्यू कितनी होगी, दो सौ है या नहीं है। तो क्वेश्चन में अपन को यही पूछा अधिकतम अंक यानी मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, तो मैक्सिमम मार्क्स कितने हो जाएंगे, दो सौ नंबर। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर है? आई होप ये वाला सवाल आपको अच्छे तरीके से क्लियर है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। 93 नंबर क्वेश्चन भी लगभग उसी के जैसा है। किसी परीक्षा के लिए उत्तीर्ण अंक 40 प्रतिशत है। एक अभ्यर्थी ने 185 अंक प्राप्त किए और 15 अंकों से अनुत्तीर्ण रहा, तो परीक्षा के लिए अधिकतम अंक कितने हैं। देखो यहाँ पे ये जीरो होता है, ये सौ प्रतिशत होता है। चालीस प्रतिशत अगर वो लाता तो वो पास हो जाता, ठीक है, लेकिन उसने 185 ही प्राप्त किए और वो 15 अंकों से फेल हो गया। अगर वो 15 ज्यादा ले आता तो वो 200 पे पहुंच जाता, और 200 लाता इसका मतलब 40 परसेंट होके वो पास हो गया। अगर 40 प्रतिशत की वैल्यू 200 है, यानी आपने क्या किया, इंटू फाइव किया है, तो 100 प्रतिशत की वैल्यू क्या होगी, इंटू फाइव कर देंगे, कितना हो जाएगा, 500 नंबर। यानी मैक्सिमम मार्क्स कितने हो गए, option C 500। Clear. Next question की तरफ चलते हैं। एक परीक्षा में लड़कियों तथा लड़कों के लिए उत्तीर्ण प्रतिशतता क्रमशः 35 प्रतिशत और 40 प्रतिशत है। मतलब किसी लड़की को अगर पास होना है तो 35 प्रतिशत अंक लाने हैं, लेकिन अगर लड़के को पास होना है तो 40 प्रतिशत अंक लाने हैं। एक लड़के ने 483 अंक प्राप्त किए तथा वह 170 117 अंकों से अनुत्तीर्ण रहा, तो लड़कियों के लिए न्यूनतम उत्तीर्ण अंक कितना है ये आपको ज्ञात करना है। देखो लड़का चार सौ तिरासी नंबर लेके आ गया, फिर भी वो 117 नंबरों से फेल हो गया, तो अगर वो चार सौ तिरासी में 117 नंबर और ले आता तो उसके कितने हो जाते, 600 नंबर हो जाते। और अगर 600 नंबर हो जाते तो वो लड़का पास माना जाता है नहीं है, और पास माना जाता है इसका मतलब उस लड़के ने कहीं ना कहीं 40 प्रतिशत अंक प्राप्त कर लिया है। इसका मतलब मैं कह सकता हूँ कि ये जो 600 है वो 40 प्रतिशत के इक्वल है, तो 100 प्रतिशत इक्वल कितना होगा, इंटू सौ कर दूं, जीरो से जीरो काट देता है, ये देखो चार पंद्रह बार में कट गया, पंद्रह इंटू सौ कितना हो गया, पंद्रह सौ।
यानी परीक्षा के अधिकतम अंक, परीक्षा के मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, पंद्रह सौ है, ठीक है। अब ये कह रहा है कि लड़कियों को पास होने के लिए न्यूनतम कितने अंकों की आवश्यकता है। पंद्रह सौ नंबर का पेपर है, लड़की अगर पैंतीस परसेंट भी लेके आती है तो वो पास हो जाएगी। तो इसका क्या कर देता हूँ, देखो पैंतीस परसेंट निकाल देता हूँ, इसको सॉल्व कर देंगे, अपना आंसर आ जाएगा, कितना आएगा ये पिचहत्तर, यहाँ पे आ गया सात, पैंतालीस और सात कितने हो जाएंगे यहाँ पे फिफ्टी टू, कितने हो जाएंगे पैंतालीस, पंद्रह इंटू तीन हो गए पैंतालीस, और पैंतालीस और पैंतालीस और सात जब मैंने ऐड कर दिया तो कितने हो गए पाँच सौ पच्चीस। ऑप्शन ई इनमें से कोई नहीं अपना एक्चुअल आंसर हो गया। क्लियर है, मैं एक बार वापस चेक कर लेता हूँ। पंद्रह सौ नंबर यहाँ पर आ गया, पंद्रह सौ का पैंतीस निकालना था अपन को, पंद्रह इंटू पाँच करने पर पिचहत्तर का पाँच यहाँ पे चला गया सात, उसके बाद पंद्रह इंटू तीन पैंतालीस और सात कितने होता है बावन, यानी पाँच सौ पच्चीस इसका आंसर सही है। None of these, option E जो है करेक्ट आंसर है। क्लियर, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, किसी परीक्षा में ए और बी क्रमशः अधिकतम अंकों का 60% और 30% अंक प्राप्त करते हैं। इनके प्राप्तांकों का योग अगर 783 है तो परीक्षा में उत्तीर्ण परीक्षा के पूर्णांक कितना है, अधिकतम अंक कितना है, ये आपको ज्ञात करना है। देखो ए जो है वो मैक्सिमम मार्क्स का 60% प्राप्त करता है, ठीक है, और बी जो है वो मैक्सिमम मार्क्स का यानी अधिकतम अंकों का 30% प्राप्त करता है, और इन दोनों के जो अंक होते हैं उन दोनों के अंकों का योग आपको दे रखा है कितना है 783 है। तो आपको पूछ रहा है मैक्सिमम मार्क्स कितने हैं, तो कुछ भी नहीं है, देखो एम एम दोनों में कॉमन आ रहा है, मैक्सिमम मार्क्स जो है कॉमन आ रहा है, तो ब्रैकेट में कितना बचेगा साठ परसेंट और तीस परसेंट टोटल नब्बे परसेंट, कितना हो गया टोटल नब्बे परसेंट, और ये इक्वल में कितना है सेवन एटी थ्री है, ठीक है। इस चीज को सॉल्व करना है मैक्सिमम मार्क्स निकालने के लिए seven eighty three divided by ninety into क्या कर देंगे यहाँ पे हंड्रेड कर देंगे। क्लियर, जीरो से जीरो काट देता है, नौ से देखो आठ बार में पूरा पूरा कट रहा है, आठ बार में तो पूरा पूरा कट गया, उसके बाद छह यहाँ पे चला गया, सात बार में पूरा पूरा कट गया। एट्टी सेवन इंटू टेन अगर मैं कर लेता हूँ कितना हो जाएगा eighty eight hundred seventy. Option B जो है इसका करेक्ट आंसर हो गया आठ सौ सत्तर अंक। अगर इतने अंक परीक्षा के पूर्णांक है तो ए और बी के जो अंकों का योग है साठ प्रतिशत और तीस प्रतिशत के अकॉर्डिंग सात सौ तिरासी हो जाएगा। क्लियर है, चलते हैं अगले सवाल की तरफ। हर एक सवाल आई होप आप साथ साथ में जरूर ट्राई कर रहे हैं। इस क्वेश्चन को भी एक बार आप ट्राई करें। स्लाइड को छोटी कर देते हैं थोड़ी। क्या कह रहा है देखो क्वेश्चन, किसी परीक्षा में पांच प्रतिशत अभ्यर्थी अयोग्य घोषित हुए तथा योग्य अभ्यर्थियों में पिचासी प्रतिशत परीक्षार्थी सामान्य वर्ग के थे। यदि चार हजार दो सौ पचहत्तर योग्य अभ्यर्थी अन्य वर्गों से थे तो कुल कितने अभ्यर्थी का, कुल कितने अभ्यर्थियों ने जो है आवेदन किया था। देखो मान लेते हैं टोटल 100 लोगों ने आवेदन किया था, 100 लोगों ने मान लेते हैं टोटल आवेदन किया था। ये कह रहा है कि 5% तो अयोग्य है, इसमें से 5% अगर अयोग्य है तो पीछे जो 95 बच रहे हैं वो कैसे हैं, योग्य है। क्लियर है यहाँ तक। आगे क्या कह रहा है, योग्य अभ्यर्थियों में से 85% सामान्य वर्ग के हैं और बचे हुए जो 15% है वो कैसे हैं, अन्य वर्गों के हैं। यानी इस पंचाणु का इस पंचाणु का 85% तो जनरल है, जनरल कैटेगरी के हैं। बचे हुए जो है 95 का 15% वो किस कैटेगरी से है, अदर कैटेगरी से है, ठीक है। और अदर कैटेगरीज की एक्चुअल वैल्यू भी आपको दे ही रखी है, तो कह रहा है कि कुल कितने लोगों ने आवेदन किया था, तो इतने यूनिट्स की वैल्यू अगर 4275 है तो 100 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी। तो क्या करना है, इसके अंदर इस पूरे का डिवाइड लगा देंगे, कितना है देखो ये 95 इंटू फिफ्टीन और इंटू कितना हो गया ये 100, ये जो 100 है वो इधर डिवाइड में चला गया, डिवाइड में था ऊपर मल्टीप्लाई में चला गया, ठीक है। एक यूनिट की वैल्यू आ गई। इसको मैं अगर फर्दर 1000 से मल्टीप्लाई कर दूंगा, 100 से मल्टीप्लाई कर दूंगा तो मुझे 100 यूनिट्स की वैल्यू मिल जाएगी। आई बात समझ में नहीं आई? इसी चीज़ को सॉल्व करना है और अपना जो आंसर है वो टिक लगाना है। देखो सॉल्व करते हैं, 15 से अगर मैं इसको काटता हूँ दो बार में कट रहा है, ठीक है, 30 तक, 12 अगर मैं आगे भेज देता हूँ तो यहाँ पे ये जो है 105 तक में पूरा पूरा, 120 तक में पूरा पूरा कट रहा है, 120 तक में पूरा पूरा कट रहा है, इसका मतलब 8 बार में कट रहा है। 7 अगर आगे भेज देता हूँ देखो 5 बार में पूरा पूरा कट रहा है। उसके बाद फर्दर ये देखो 3 बार में पूरा पूरा कट रहा है और 3 इंटू ये जो 4 जीरो है सबको मल्टीप्लाई अगर मैं करा देता हूँ तो कितना हो गया, 30,000 हो गया। कितना हो गया, 30,000। मतलब 30,000 स्टूडेंट्स ने, अभ्यर्थियों ने आवेदन किया था। ऑप्शन ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। क्लियर है? आई होप गाइज सारे के सारे सवाल अब तक जो आपको कराए हैं 96 तक आपने हर एक सवाल ट्राई किए हैं हाथों से, जो जो क्वेश्चन मिस हुए हैं वो क्वेश्चन नंबर आपने नोट किए हैं, वो क्वेश्चन आपको करना है। बिल्कुल सेम टाइप के सवाल है, मैं आपको फिर से बता दूं जो मैं आपको यहाँ पे करवाता हूँ। फिलहाल इस वीडियो के अंदर इतना ही रखते हैं, आगे आने वाले पार्ट्स के अंदर अपन आगे आने वाले क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे। Thank you.